हाई एवरिवन वेल्कम बैक टू मैं चैनल आज मैं आपके लिए एक बहुत सुन्द सा प्यार सा डिजाइन ये कर रही हूँ जे दोसलेईों का डिजाइन है और बनाने में बहुत ही इजी है इसको बनाने के लिए हमने चार चार के मल्टिपल में फंदे लेने हैं और प्लस दू फंदे लेने हैं मतलब चार प्लस चार प्लस चार और जितने भी आपने फंदे डालने हों लस्त करने हैं तो डिजाइन को बनाने के लिए मैंने अठारा फंदे लिए हैं हम एक स्लाइए उल्टि और एक सीधी बना लेंगे उल्टी सीधी सलाई बनाने के बाद हम डिजाइन शुरू करेंगे जे हमने एक सीधी सलाई बना ली है और एक उर्टी सलाई बना लेंगे यह दो सलाई बनाने के बाद हम डिजाइन शुरू करते हैं पहला फंदा है जो हम ऐसे सीधा ही बनेंगे और दूसरा फंदा पीछे से बनेंगे लेकिन फंदा गिराएंगे नहीं फिर दूसरा फंदा पीछे से बनेंगे फिर भी फंदा नहीं गिराएंगे और फिर तीसरा फंदा बनेंगे इसके बाद चोथा फंदा भी हम ऐसे ही बुनेंगे तो चार फंदे बुनने के बाद हम ये चार फंदे गिरा देंगे तो हमारे चार फंदे पूरे हैं फिर आगे भी ऐसा ही करेंगे पीछे से फंदा बुनेंगे फंदा गिराए बिना सेकिंड फंदा बनेंगे फिर थर्ड फंदा बनेंगे ऐसे फिर फॉर्थ चौत्हा फंदा भी हम ऐसे ही बन लेंगे और ऐसे चार फंदे बनकर हम ये चार फंदे गिरा देंगे सारी रो हमने ऐसे ही complete करनी है, फंदा पीछे से बनना है, गिराये बिना, दूसरा फंदा बनना है, फिर बीच से slide डाल कर, पीसरा फंदा बनना है, फिर चोथा फंदा बनना है, तो ऐसे ही हम बुनकर चार फंदे तो ये चार फंदे हैं गिरा देंगे नेक्स्ट भी हम ऐसे ही करेंगे इसके बीच से डालती हुए सेकिंड फंदा फिर थर्ड फंदा बुनना है फिर फोर्थ फंदा बुनना है और ये लास्ट वाला फंदा है ऐसे ही बून लेंगे ये हमारी फर्स्ट रो कम्प्लीट होगी है अब डिसाइन की सेकेंड रो है जो ऐसे ही सारी स्लाई एक एक फंदा करकर उल्टी बून लेंगे सारे फंदे उल्टे ही बुनने है तो हमने जे उल्टे उल्टी रो में सारे उल्टे फंदे बुन कर स्लाई कम्प्लीट कर लिए है अब ये हमारे दो रो का डिजाइन है अब दीसरी रो में हम थोड़ी से चेंज करेंगे पहले हमने एक फंदा बुनने के बाद यहां से डिजाइन शुरू किया था अब एक तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे और फिर डिजाइन शुरू करेंगे ऐसे ही दागा पीछे रखते हुए पहला फंदा है जो ऐसे बुनेंगे फंदा गिराए बिना फिर दूसरा फंदा बुनेंगे फिर तीसरा फंदा बुनेंगे ऐसे ही हम चौत्था फंदा बुन लेंगे तो हमारे चार फंदे कम्प्लीट हो गए हैं ऐसे ही हम सारी स्लाई कम्प्लीट करेंगे पहला फंदा ऐसे पीछे से बनेंगे दूसरा फंदा भी ऐसे बीच से बनेंगे फिर बीच से स्लाई डालते हुए तीसरा फंदा बनेंगे ऐसे ही चोथा फंदा बनेंगे देखिए तो हमारा डिजाइन कुछ इसा बनता चला जाएगा हम सारी सलाई ऐसे ही बुनते हुए कम्प्लीट कर लेते हैं पहला फंदा बुना स्किप्ट किया विना दूसरा फंदा बुना अब फिर तीसरा फंदा बुना ऐसे फिर चौथा फंदा बुना और सारे चारे फंदे इदर वाले गिरा देंगे तो यह तीन फंदे हैं जो हम ऐसे ही सीधे बुन लेंगे सीधे बुनने के बार जो उर्टी साइड है वो सारी स्लाई ऐसे उर्टी ही बुनेंगे स्लाई बुन्या स्लाई बुन्दा स्लाई तो देखिए हमारी ये डिजाइन की ये सलाई भी कम्प्लीट हो गई है और हमारा डिजाइन बनना शुरू हो गया है अब बनकर ये डिजाइन कुछ ऐसा दिखेगा देखिए ये कितना प्यारा दिखता है आप इसको बेबी फ्रॉक में डालिए जाँ फिर लेडिस कॉर्डिगन में डालिए जाँ जाक्त में डालिए ये सभी प्रजेक्ट में बहुत सुन्दर लगेगा आप इसको शॉल में में डाल सकते हैं तो आप भी ट्राइ करें और मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सबस्क्राइब करें थैंक यू फर वच्चिंग